आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं रिलायंस इंडस्ट्री स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के एक बड़ी खबर आते हुए दिखी है, सीक्रेट प्लान रिवील हुआ है। इस एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope आपने TELEGRAM को ज्वाइन कर लिया है, क्योंकि सारे मार्केट के प्रीमियम अपडेट आप, आपको फ्री में मिलने हैं। यहाँ देखिए तो आज हमने रिलायंस में क्या देखा कि ये स्टॉक आज की क्लोजिंग निगेटिव में देखने को मिली है, लेकिन जो न्यूज़ है वो काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिला है। यहाँ देखेंगे billionaire Mukesh Ambani Reliance Industry on Monday showcased a truck that runs on hydrogen. यहाँ देखेंगे that runs on hydrogen, the cleanest non fuel house tail emissions are only water and oxygen at the energy week. यानी जो नितिन गडकरी के तरफ से कहा जा रहा है कि हाइड्रोजन व्हीकल को लेकर के, क्लीन और ग्रीन एनर्जी को लेकर के, उस पे देखेंगे कि रिलायंस सबसे आगे आते हुए दिखा है, जो कि एक पॉजिटिव न्यूज़ है और लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से देखें तो काफ़ी पॉजिटिव विजन दिख रहा है। The oil telecom conglomerate Reliance too is pivoting a green path, investing in renewable energy power generation as well as the entire hydrogen ecosystem as part of its decarbonization plans. और यहाँ देखेंगे 6 lakh crore which is around eighty thousand billion, sorry eighty billion USD, जो कि मल्टी ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स के लिए ये निवेश करे जाएंगे। रिलायंस हाइड्रोजन यानी कि डीकार्बोनाइजेशन प्लान को लेकर के काफ़ी एग्रेसिवली दिख रहा है। और इसके साथ 5G का एक्सपेंशन देखेंगे तो नियर अराउंड 226 अक्रॉस द कंट्री जो सिटी है वहाँ पे एक्सटेंड होते हुए दिखा है। टेक्निकली ट्रेंड ऑब्वियस इस समय वीक लग रहा है, लेकिन इसके जो ये लेवल दिख रहा है ये एक डिमांड जोन होगा। तो मेरा मानना है कि बाइंग के लिए भी 22 और 2280 के जोन का वेट करेंगे निवेश के पर्पज से, और इस जोन में बाइंग करेंगे और हमारा टारगेट 2800 प्लस तक का होगा। शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए कोई भी लेवल्स इस समय इस स्टॉक में अप्रोप्रिएट नहीं दिख रहा है, इसीलिए इग्नोर करेंगे।